Hello everyone, I am Brijesh. In this video we are going to start class eight math exercise six point three with question seven. In this question we have the students of class eight of a school donated rupees two thousand four hundred one in all. Class eight के जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर two thousand four hundred one rupees donate करते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट दे रखा है for prime minister's national relief fund. किसके लिए करते हैं? Prime minister national relief fund के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर each students donated as many rupees as the numbers of students in the class. तो यहाँ पर क्लास में जितने स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर उतने ही रुपीस डोनेट करते हैं। फॉर एग्जांपल के थ्रू अगर क्लास में थर्टी स्टूडेंट्स हैं, एट्थ क्लास में थर्टी स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ पर एक स्टूडेंट थर्टी रुपीस डोनेट करेगा, एक स्टूडेंट थर्टी ही डोनेट करेगा। इस तरह से यहाँ पर करते हैं, जितने स्टूडेंट्स हैं उतने ही रुपीस डोनेट करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर find the numbers of student in the class. तो क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं वो हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे, लेट नंबर ऑफ स्टूडेंट। तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर हम x consider यहाँ पर कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमने x consider कर लिया। नेक्स्ट यहाँ पर टोटल मनी डिनोटेड, तो यहाँ पर वो कितने डिनोट करते हैं, टोटल मनी डिनोटेड। तो यहाँ पर वो करते हैं कितनी, x। अगर x students हैं तो यहाँ पर वो x ही मनी डिनोट करेंगे, तो यहाँ पर x multiply x हो जाएगी। तो यहाँ पर टोटल रुपीज कितने हैं, two thousand four hundred one equal to यहाँ पर हो जाएगा x की मल्टीप्लाई हम x से करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा x square, x square यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर अगर यहाँ पर स्क्वायर है, जब हम इसका स्क्वायर कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, इस पे रूट आ जाएगा इस तरह से two thousand four hundred one, x यहाँ पर सिंगल हो जाएगा। स्क्वायर में ऐसी कंडीशन लागू होती है, अगर किसी नंबर पर स्क्वायर लगा हुआ है वह सिंगल नंबर है तो अदर साइड जाके इक्वल में जो नंबर्स होता है उसमें क्या लग जाता है, रूट लग जाता है इस तरह से। तो यहाँ पर अब इसका हम रूट फाइंड करेंगे। अब रूट हम कैसे फाइंड करते हैं, प्राइम फैक्टर करके। तो इसका हम प्राइम फैक्टर करते हैं two thousand four hundred one के। अब यहाँ पर ये नंबर हम कट करके देखेंगे कि ये नंबर किस किस नंबर से कट हो रहा है। तो यहाँ पर टू से कट नहीं होगा, इसके वंस प्लेस में यहाँ पर two four six zero eight नहीं है। किसी भी नंबर्स के वन प्लेस में ये नंबर्स होते हैं तो वो नंबर टू से कट हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर थ्री से हम कट करके देखते हैं। थ्री का जो कट करने का रूल होता है टू प्लस फोर, इसकी जो डिजिट है उसको हम ऐड करेंगे, टू प्लस फोर सिक्स, अब प्लस वन सेवन।
अगर जो सेवन है अगर थ्री से कट हो गया तो this means ये होल नंबर थ्री से कट हो जाएगा, तो यहाँ पर ये थ्री से कट नहीं हो रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर फाइव से फाइव से कट करने के लिए इसके वन प्लेस में फाइव या जीरो होना चाहिए, जो यहाँ पर नहीं है। फाइव या जीरो होना चाहिए, यहाँ जीरो नहीं है, तो इस तरह से ये फाइव से भी कट नहीं होगा। नेक्स्ट यहाँ पर सेवन, अब सेवन से कट करके देखते हैं यहाँ पर, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर रह गया थ्री, थ्री इस साइड आएगा, यहाँ पर हो जाएगा थर्टी, थर्टी हो गया तो यहाँ पर सेवन फोर जा twenty eight, seven four twenty eight and यहाँ पर टू रह गया, थर्टी थे यहाँ पर, टू इस साइड आएगा यहाँ पर हो जाएंगे ट्वेंटी वन, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, अगेन ये सेवन से कट हो जाएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट एंड यहाँ पर सिक्स रह गया तो सिक्स इस साइड आएंगे तो यहाँ पर हो जाएंगे सिक्सटी थ्री, तो सेवन नाइन जा sixty three, again seven seven जा फोर्टी नाइन, अगेन सेवन वन जा सेवन। अब यहाँ पर देखिए ये नंबर कट हो गए, यहाँ पर सेवन का पेयर बन गया एंड यहाँ भी पेयर बन गया। तो यहाँ पर क्या है, इसको हम इस तरह से लिखेंगे seven multiply seven seven multiply seven equal to यहाँ पर हो जाएगा एक्स। तो यहाँ पर एक पेयर ये बन गया, एक पेयर यहाँ पर ये बन गया, तो इसमें से हम एक एक नंबर बाहर निकालेंगे, सेवन एंड यहाँ से सेवन बाहर आएगा तो यहाँ पर x equal to वहाँ पर हो जाएगा फोर्टी नाइन इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा x, या इसको हम लिख सकते हैं x equal to forty nine. तो यहाँ पर नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर कितने हो जाएंगे, x यहाँ पर हमने माना था तो x यहाँ पर है फोर्टी नाइन, तो number of students number of student forty nine. तो इस तरह से आपको इस वाले क्वेश्चन का सोल्यूशन करना है। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Next question we have two thousand twenty five plants are to be planted in a garden in such a way that each row contains as many plants as the number of rows. तो यहाँ पर जो क्वेश्चन कह रहा है टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव प्लांट्स हैं एक गार्डन में, तो वहाँ पर जो प्लांट्स उन्होंने प्लांटेड किए हैं, मीन्स यहाँ पर प्लांट उन्होंने लगाए हैं, तो यहाँ पर जितनी रो हैं उतने ही प्लांट्स इन्होंने लगाए हैं। फॉर एग्जांपल के तौर फाइव रो हैं, one two three four five. अगर ये फाइव रो हैं तो फाइव रो में उन्होंने क्या किया है, फाइव ही प्लांट यहाँ पर लगाए हैं। तो वन यहाँ हो गया, two three four, next five, one two three four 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 five. तो इस तरह से फाइव रो हैं एंड फाइव प्लांट्स इन्होंने लगाए हैं। नेक्स्ट यहाँ पर find the number of rows and number of plants in each row. तो यहाँ पर रो में कितने प्लांट्स हैं एंड कितनी रो हैं ये हमें फाइंड करना है। तो इसको हम लेट करेंगे, let नंबर ऑफ रो, तो यहाँ पर जो रो है उसको हमने यहाँ पर x consider कर लिया। नेक्स्ट यहाँ पर number of plants in each row, तो एक रो में कितने प्लांट्स हैं, तो यहाँ पर जितनी रो है उतनी ही प्लांट्स हैं, तो इसको भी हम x यहाँ पर कंसीडर करेंगे। तो यहाँ पर टोटल प्लांट्स हो जाएंगे, total plants x multiply x, जितनी रो है उतने ही यहाँ प्लांट्स हैं, तो x की मल्टीप्लाई x से हो जाएगी। अब यहाँ पर जो टोटल प्लांट्स यहाँ पर दे रखे हैं two thousand twenty five equal to यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर। एक्स की मल्टीप्लाई x से करेंगे तो यहाँ पर आएगा एक्स स्क्वायर। जब इसका हम स्क्वायर कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, रूट इस तरह से आ जाएगा two thousand twenty five equal to यहाँ पर हो जाएगा x। अब इसका जो रूट है वो हम फाइंड करेंगे। अब रूट फाइंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर इसके हमें प्राइम फैक्टर करने होंगे। अब यहाँ पर देखिए टू से कट नहीं होगा ये नंबर। नेक्स्ट यहाँ पर थ्री से कट करने के लिए इसकी डिजिट को ऐड करना होगा, two plus two four plus five nine nine. अगर थ्री से कट हो गया तो ये नंबर पूरा थ्री से कट हो जाएगा, तो यहाँ पर थ्री थ्री जा नाइन, तो यहाँ पर थ्री आया। तो this mean is इसका जो सम है, डिजिट का सम है थ्री से कट हो रहा है, तो होल नंबर ये पूरा नंबर थ्री से कट हो रहा है। तो यहाँ पर हम थ्री से कट करेंगे तो यहाँ पर थ्री सिक्स थ्री सिक्स जा एटीन, यहाँ पर टू रह गया, टू इस साइड आएगा तो यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी टू, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी टू में से फिर अगेन वन रह गया, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं वन यहाँ पर ले आते हैं इसको, तो यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टीन, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अगेन ये थ्री से कट हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, अगेन थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, अगेन थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। नेक्स्ट ये नंबर कट होगा फाइव से, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, अगेन फाइव वन जा फाइव। तो इस तरह से इसका ये हो गया प्राइम फैक्टर। अब यहाँ पर हम इसको लिखेंगे इस तरह से, यहाँ three multiply three multiply three multiply three five multiply five, इस पर हम लगाएंगे रूट। नेक्स्ट इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा एक्स। अब नेक्स्ट यहाँ पर एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, नेक्स्ट पेयर यहाँ पर ये बन गया, तो यहाँ से थ्री बाहर आएगा, यहाँ से भी थ्री बाहर आएगा, नेक्स्ट यहाँ पर यहाँ से फाइव बाहर आएगा, नेक्स्ट यहाँ पर एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर इसकी मल्टीप्लाई करेंगे थ्री थ्री जा नाइन एंड नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव यहाँ पर आंसर आया एक्स। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पर आई है फोर्टी फाइव। तो this mean is यहाँ पर जितनी रो हैं उतने ही यहाँ पर प्लांट्स हैं, तो यहाँ पर नंबर ऑफ रो हो जाएंगे, नंबर ऑफ रोज यहाँ पर हो जाएंगे फोर्टी फाइव। नेक्स्ट यहाँ पर number of of plants in each row, यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी फाइव। तो इस तरह से आपको इस वाले क्वेश्चन का सोल्यूशन करना है। I hope आपको question number seven and question number eight का सोल्यूशन इजीली अंडरस्टैंड हुआ होगा।